Hello friend, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel पे। और आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ ये देखिए caladium bulb सो मैंने आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाया था, इसकी वीडियो मैं आई बटन में दे दूँगा। और ये देखिए जो इसका बल्ब था, इसमें जो सीलन की वजह से इसमें फंगस वगैरह आ रखी थी, तो इसको फंगस को मैंने हटाने का तरीका बताया। मेरा एक फंगीसाइड की जो वीडियो है साफ़ की, वो मेरे आने वाली है चैनल पे। तो इन सबको मैं ग्रो करने का तरीका बताऊँगा इन पॉट्स में। तो इन बल्ब्स को हम इन पॉट्स में लगाएंगे और ये पॉट है इसी के साथ में आए बल्ब्स के, जो मैंने अनबॉक्सिंग की थी तो इसी परचेज के साथ में आए हैं। तो इसमें जो होल दिख रहे हैं ऐसे ही हमें होल करने हैं इस पॉट के अंदर। तो हमें बहुत सारे होल कर लेने हैं, जितने ज़्यादा होल करेंगे उतना ज़्यादा बेटर रहेगा। तो मैं इन सभी में होल करके दिखाता हूँ अब आपको। तो ये देखिए मैंने होल कर लिए हैं सभी में इसमें। तो मैंने कम से कम सात से आठ होल किए हैं। आप किसी भी लोहे की किल से इसमें होल कर सकते हैं। ये देखिए सात से आठ हमें होल कर लेने हैं, जितने ज़्यादा होल करेंगे उतने ज़्यादा बेटर रहेगा। ये देखिए इसमें भी होल कर लिए मैंने। तो इन बल्ब्स को लगाने से पहले इसमें आधा जो है इसको पॉट को मिट्टी से भरना पड़ेगा। आप सिर्फ नॉर्मल मिट्टी लेनी है आपको बेकलू रेत, और उससे आधा भर लेना है। और आधा भरने से पहले आपको एक काम करना पड़ेगा कि ये जो इसमें अखबार का जो टुकड़े हैं वो लगाने पड़ेंगे इसके बॉटम में, इन होल को रोकने के लिए। इससे जो मिट्टी हम डालें वो बाहर ना निकलें। तो ये अखबार का टुकड़ा है, उसमें टुकड़े टुकड़े करके इसको नीचे बॉटम को हमें सील करना पड़ेगा। और कुछ इस तरह से बॉटम में हमें अखबार के टुकड़े लगाने हैं। अखबार के टुकड़े लगाने के बाद इसको आधा जो पॉट है उसको बेकलू मिट्टी से भर लेना है। ये देखिए मैंने दोनों को भर लिया है। और बेकलू रेत से इसको आधा भरने के बाद इसमें कोकोपीट और बेकलू रेत का जो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट मिक्सचर है वो बना के इसमें डालेंगे। तो ये देखिए मैंने पचास परसेंट कोकोपीट और पचास परसेंट बेकलू रेत ली है और इन दोनों को मिला के मैंने ये मिक्सचर बना लिया और उसको आधा पॉट जो खाली था उसको भर देंगे। तो इसको भरेंगे पूरा अच्छे से ऊपर तक और पानी डालने की इसमें जगह रखेंगे। तो पहले मैं इसको भर लेता हूँ, पूरा फिल कर लेता हूँ इसको पॉट को। आपने मेरी वीडियो में एक चीज़ नोट की होगी, जब भी मैं सीड से या बल्ब से कुछ भी ग्रो करता हूँ तो मैं मिट्टी में कभी भी खाद नहीं मिलाता। दूसरे अगर आप चैनल देखेंगे तो वो हमेशा साथ में खाद या वर्मी कंपोस्ट कुछ भी मिलाते हैं। मैं ऐड इसलिए नहीं करता हूँ क्योंकि जब भी हम खाद वगैरह मिलाते हैं तो कुछ लोग हैं जो पुरानी खाद ना मिला के अभी की बनी हुई खाद मिला लेते हैं, जिससे क्या फंगस लगने का प्रॉब्लम रहती है। तो इस वजह से मैं जो है खाद इसमें मिट्टी में नहीं मिलाता। हाँ, आप प्लांट ग्रो होने के बाद में इसमें कोई भी वर्मी कंपोस्ट या लिक्विड एन पी के फर्टिलाइज़र दे सकते हैं, पर उससे पहले कभी भी मिट्टी में आप खाद ना मिलाएं, क्योंकि अगर इसमें मिट्टी में आप खाद मिला देंगे और उसमें कोई प्रॉब्लम आएगी तो हम बल्ब्स वगैरह बाहर नहीं निकाल सकेंगे, और ऊपर से अगर खाद डालेंगे तो ऊपर ऊपर से वापस हटाई भी जा सकती है। इसलिए आप कभी भी खाद नीचे मत मिलाइए, अलग से डालिए उसमें खाद। तो मैंने दोनों में ये मिट्टी भर ली है। अब इसके बाद में इसमें बल्ब्स लगाने का तरीका बताऊँगा मैं आपको। तो हम बल्ब्स ले लेना है, ये देखिए मैं बल्ब्स ले लिया और बताता हूँ कि इसको कौन सा पार्ट ऊपर रखना है। तो मैं एक बल्ब और ले लेता हूँ, फिर आपको बताता हूँ कि कौन सा पार्ट ऊपर रखना है और कौन सा पार्ट नीचे रखना है। तो ये देखिए जैसे ये बल्ब्स हैं तो इसको आप दूसरी साइड से देखेंगे तो ये एकदम प्लेन रहेगा।
और इसके एक साइड ये नुक्सा निकला हुआ रहेगा, जो टिप है उसकी बाहर निकली हुई रहेगी। तो इसी साइड को हमें ऊपर रखना है, क्योंकि जब भी इसको बल्ब्स को स्टोर करके रखा जाता है तो इसको कट करके लीफ को और इसको यहाँ पे स्टोर किया जाता है। तो यहीं से लीफ बाहर आएगी तो हम थोड़ी सी मिट्टी इसको हटा लेंगे सेंटर के अंदर से, और उसके बाद में इसको इसके अंदर से बिठाएंगे इसमें अच्छे से, और उसके बाद जो साइड की मिट्टी है उसको वापस से ऊपर लगा देंगे। और हल्की हल्की मिट्टी जमानी है आपको इसके ऊपर, पूरी इसको नहीं भरनी है इसके ऊपर। तो हल्के हल्के हाथों से हम इस पर मिट्टी जमा देंगे। और जो दूसरे बल्ब हैं उनको भी ऐसे ही इसमें लगाना है। बल्ब्स को अच्छे से मिट्टी में लगाने के बाद हमें जो मेन काम करना है वो है पानी देने का। लास्ट काम है हमें पानी देने का। तो इसमें अच्छे से पानी देना, और पानी देने का हमेशा का तरीका मेरा वही रहेगा, बोतल के ऊपर जो इसका जो कैप है उसको थोड़ा सा हल्का खोल के और उसमें पानी देना है हमें। और जब भी हम पहली बार जब भी हम बल्ब्स या Seeds कुछ भी लगाते हैं तो उसको अच्छे से पानी देना है, ताकि जो नीचे की मिट्टी है वहाँ तक इसका पानी अच्छे से बैठ जाए। और इसमें आप ये भी कर सकते हैं कि जो एक लीटर की पानी की बोतल होती है उसमें एक से दो ग्राम आप फंगिसाइड, जो साफ़ फंगिसाइड आता है वो आप इसमें मिला के उससे भी एक बार पानी दे दें हफ्ते में एक बार, तो उससे क्या है फंगस आने का डर नहीं रहेगा और आपके जो बल्ब्स है वो अच्छे से ग्रो होंगे। तो ऐसे ही इसको पानी से अच्छे से भर लेना है और अच्छे तरह से पानी देना है इसमें। और इसको फुल सनलाइट में रखना है, क्योंकि ये जो समर का प्लांट हो और स्टार्ट में ये जो फरवरी से मार्च के बीच में इसको ग्रो करना होता है, तो उस टाइम आप फुल सनलाइट में रखें, क्योंकि उस टाइम इतनी गर्मी नहीं होती है। और उसके बाद इसको इंडोर में या जो नॉर्मल जो धूप आती है वहाँ पे रखना है इसको। तो स्टार्ट में आपको फुल सनलाइट में रखना है ताकि ये ग्रो हो सके। धन्यवाद।